अच्छे लग रहे हैं आज हम लोग बनाएंगे बची हुई रोटियों का पहतरी नाश्ता यूजुली हम लोग सोचते हैं कि रोटिया इतनी सारी सुबह बच चुकी है तो क्या बनाए तो यह जटपट नाश्ता आपको सबको बहुत पसंद आएगा है यह जितना टेस्टी है बनाने में उतना ही आसान है साथ में वेजीज भी चाती है तो यह हेल्दी फिलिंग ब्रिकफस्ट आप जरूर बनाएगा तो इसलिया स्टार्ट करते हैं लेफ्ट ओवर रोटियों की नूडल्स यहा पे मैंने बची हुई रोटिया ली है यहाँ बे चार रोटिया उपने ली है लिए और इस तरही के से रोल कर देंगे और मैं चक्को साहत है से इसको लंबा- Milwaukee कट कर लूँगी बेसिकली हमें रोटी kya noodles बनाने है तो देखिए इस вп cens रिखि Mississippi कर लिया है मै इसको हाथ से हम थोड़ा फैला लेंगे ताकि noodles जैसा shape Do??? एक frying pan में हमें थोड़ा से ठेल डालकर मैं भून हूंगी तो वह थे क्रंट कर लोंगी उसी पैन में मैं थोड़ा सा तेल और डालूंगी और साथ में प्यास और हरी मिर्ची है उसको भून लेंगे बेसिकली यह चाइनी स्टाइल के नूडल्स रोटी है तो साथ में मैंने शिम्ला मिश डाल दी है जिंजर गालिक पेस्ट ले लेंगे थोड़ी सी पत्य को भी डाल लेंगे आप देखिए कितना हेल्दी भी बन रहा है क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स जा रही है और इस तरीके से थोड़ा सा क्रंची हो गया है तो थोड़ा सा नमक डालेंगे शेजवान सॉस, चिली सॉस, केचप और सोया सॉस डाल कर इसको हम लोग मिक्स कर देंगे आप देखिए कितना फटाफट बन जाता है अगर आप वेजिज कटकर के रख लीजिए नूडल्स आप बना के रख लीजिए तो यह बहुत जल्दी बन जाता है अब हम इसमें इसको सर्फ कीजिए बहुत ही मज़दार लगता है साथ में हम इसके उपर स्प्रिंग आयन की गर्नेशिंग कर देंगे और इसको गरम-गरम सर्फ करेंगे आप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी आप जरूर ट्राइ किजिएगा और मुझे कमें सेक्षिन में झाल